अब हम पीशे दिखाना चाहेंगे ग्री मंत्री अमिश्या का काफिला आ चुका है अगले 2 से 1 से 2 मिनिट में वो यहाँ पर पहुच रही है आप ग्री मंत्री अमिश्या का काफिला देख रही है जिसमें सफेध कलर की यह सफारी है यही अंदर प्रवेश करेगी और ग्रीमंत्री इसी गाली के जरीए देखी अंदर प्रवेश कर रहे हैं और अंदर उनका इंतिजार कर रहे है पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आया हुए तमाम सारे जाट नेता यहां पे उनके स्वागत लिए अगर बात करें तो बीजेपी पश्चीम छेत्र के जो अध्यक्ष है मोहित बेनिवाल वो हैं इसके साथ साथ केंद्री मंति संजीव बल्यान है बीजेपी पश्चीम छेत्र के चुनाओ प्रबारी कैपिटन अभी मन्नी हुआ है और जो तमाम तरे अन्य जाट नेता है वो यहाँ पे उनके स्वागत के लिए खड़े हुए हैं आप तस्वीरों में साथ तोर पे देख सकते हैं कि सांसर प्रवेश वर्मा ने उनको रिसीव किया और अब लेकर जा रहे अब यह गेट बंद होगा और अंदर जो ग्री मंतिरी अमिश्या है वो तमाम तरे जाट नेताओं से जानेंगे किस तरीके से उनके समाज में बीजेपी को लेकर के चर्चा है किस तरीके से नाराजगी है किस तरीके से बीजेपी के सबसे कौन से ऐसा कामकाज है जिससे सबसे ज़्यादा जाट समुधाय के नेता खूश है तियो तमाम तरी बाते ग्री मंतिरी अम पुर्वांचल में यही बात ब्रामर समुदाय के लिए कही जाती है, जो बात पुर्वांचल में जाटों के लिए कही जाती है, वो बात पुर्वांचल में ब्रामरों के लिए कही जाती है, तो शुरुवात जो है पुर्वांचल में दस फरवरी को पहले फेज का मतदान होन पुर्वान्चल में भी जब ओटिंग का दाओर आगा तो वहाँ पर भी हमको जो जानकारी मिले ये ग्रीमंती अमिशा पहुचेंगे अगर वेस्टन यूपी में अपना सिक्कर जमाना है तो आप जाट समुदाय को इग्नौर नहीं कर सकते हैं जाट समुदाय की जो साथ है वो बहुत मिलना जरूरी है और इसलिए अमिशा आप जाटनेताओं से बात कर रहे हैं वो पहुच भी चुके हैं जिसकी तस्मीरे आपके माध्यम से हमने अपने दर्शकों को देखाई सांसत प्रवेश वर्मा के घर पर पहुच गए हैं और अब जाटनेताओं के साथ उनकी जो मुलाकात है वो शुरू हो जाएगी जाटनेताओं से वो जानने की कोशिश करेंगे कि आखेर मुद्दे क्या है अविनाश ये देखे मुलाकात इसलिए भी जरूरी है क्योंकि पश्चे मुस्तर प्रदेश में इस बार समिकरन बदले हैं चाहे फिर वो किसान आंदोलन को लेकर हो या फिर किसानों से जुड़े हुए बाकी तमाम उद्दे हों कुछ नाराजगी की बात जाटों की तरफ से जरूर सामनी आई थी जिसे कहीं न कहीं साधने की कोशिश होगे इस मुलाकात में